दुनिया भर में मंकीपॉक्स का खतरा बढ़ता जा रहा है। इस बीमारी के सबसे ज्यादा सत्तर फीसदी मामले यूरोप से सामने आए हैं। इस बीमारी से लोगों की जान तक जा रही है। यूरोप के स्पेन में मंकीपॉक्स से एक व्यक्ति की मौत हो गई, जिसे यूरोप की पहली मौत माना जा रहा है। दूसरी तरफ भारत में मंकीपॉक्स पर बड़ी जीत हासिल हुई है, लेकिन पहले बात दुनिया के मंकीपॉक्स केस पर। दरअसल कोरोना संकट के बीच मंकीपॉक्स के बढ़ते मामलों ने चिंता बढ़ा दी है। दुनिया भर में मंकीपॉक्स से सात लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें पांच अफ्रीकी देशों के थे। मंकीपॉक्स मीटर डॉट कॉम के मुताबिक अट्ठासी देशों में मंकीपॉक्स के मरीजों की पुष्टि हो चुकी है। इनकी संख्या बाईस हजार से ज्यादा है। सबसे ज्यादा चौदह हजार केस यूरोप में मिले हैं। अगर भारत की बात करें तो देश में केरल में मंकीपॉक्स का पहला मरीज मिला था, जो अब पूरी तरह ठीक हो चुका है। केरल सरकार के मुताबिक देश का पहला मंकीपॉक्स का मरीज पूरी तरह ठीक हो गया है। बारह जुलाई को संयुक्त अरब अमीरात से लौटे केरल के पैंतीस वर्षीय शख्स में मंकीपॉक्स के लक्षण दिखे थे। बीमारी की पुष्टि होने के बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के बाद मरीज ठीक हो गया। इसके बावजूद मरीज की निगरानी की जा रही है। दूसरी तरफ मंकीपॉक्स को लेकर बढ़ती चिंताओं के बीच नेशनल सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल ने कहा है कि केंद्र सरकार मंकीपॉक्स के मामलों को देखते हुए तैयार है। पूरे देश में मंकीपॉक्स संक्रमण की जांच के लिए पंद्रह टेस्टिंग लैब शुरू कर दी गई है। संदिग्ध मामला आते ही तुरंत जांच की जाती है।
मंकी पॉक्स की अगर बात करें, सरकार की किस तरह से तैयारी है और लगभग कितने केसेस अभी तक पॉजिटिव?
नहीं, मंकी केस के तो चार ही केसेज आए हुए हैं अभी तक। बाकी हमने सस्पेक्ट टेस्ट किए थे, वो टेस्ट नहीं निकले पॉजिटिव। तो एक ये दिखाता है कि हमारा सर्वेलेंस कितना परिपक्व है और किस तरीके से हम लोग कर रहे हैं। जब भी कोई सस्पेक्ट जो हमको क्लिनिशियन के द्वारा इंगित होता है कि वो ये इसका मंकी पॉक्स हो सकता है, तो हम उसको तुरंत उसका सैंपल लेके टेस्ट कराते हैं। और आपने देखा ही है, टेस्टिंग लेबोरेटरी पंद्रह हैं और हमारी ncdc की लैब भी चालू हो गई है। तो टेस्टिंग फैसिलिटी सरकार ने देश के हर राज्य, मतलब तरीके के हर कॉर्नर को कवर करते हुए क्रिएट की गई है। और इसी तरीके से सर्वेलेंस भी पूरा है, क्लिनिशियंस वगैरह को भी किया है। लगातार सेक्रेटरी सर वीसी लेते हैं, डीजी सर ने वीसी ली है और हमारे पूरे स्टेक होल्डर्स जो इसमें इन्वॉल्व हैं उन सबसे लगातार संवाद चलता रहता है और जो स्ट्रेटजी मॉडिफाई की ज़रूरत है वो पूरी समय समय पे की जाती है। तो इसको हमें ये मान के चलना चाहिए, सरकार इसके लिए पूरी तरह सजग है और किसी भी प्रकार के अंदेशा के लिए हम लोग पूरी तैयारी से हैं।
बड़ी बात यह है कि डब्ल्यू एच ओ ने मंकीपॉक्स को लेकर पूरी दुनिया में हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर रखी है। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक मंकीपॉक्स मरीज से स्किन टू स्किन कांटेक्ट करने या फिर उसे खाना खिलाने से भी फैलता है।
संक्रमित व्यक्ति के कपड़े, बर्तन और बिस्तर छूने से भी मंकीपॉक्स फैल सकता है। मंकीपॉक्स का संक्रमण होने पर सिर दर्द, बुखार और थकान महसूस होता है। मांसपेशियों में दर्द, शरीर पर दाने भी हो जाते हैं। कंपकपी महसूस होने के साथ पीठ और कमर दर्द भी होता है। अगर आप में भी मंकीपॉक्स के लक्षण हो तो आप खुद को आइसोलेट कर लें। इसके साथ ही डॉक्टर से सलाह लेना ना भूलें। मंकीपॉक्स के संक्रमण से बचने के लिए संक्रमित व्यक्ति के कपड़े या बिस्तर छूते समय मास्क जरूर पहनें। अपने हाथों को बार-बार साबुन और पानी से धोएं। अच्छी क्वालिटी के हैंड सैनिटाइजर का भी इस्तेमाल करें। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।